Good morning everyone, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप सभी को सबसे पहले जय श्री श्याम। सो गाइज़, अभी सुबह 6 बजे का टाइम है और बन रही है मेरी यहाँ पर चाय। और मैंने आपको ना चंदा मामा भी दिखाए आज कि भाई देखिए कितने अच्छे लग रहे थे सुबह के टाइम में, इतना अच्छा मौसम हो रहा था। तो कुछ देर जो है मैं चली गई थी सुबह पहले, उसके बाद मैं बाद में वापस जाऊंगी। एक बार मैं पहले ना चाय पी लेती हूँ अपनी। तो गर्मा गर्म चाय पीने के बाद यहाँ पर देखिए ये लेकर के आई हूँ एप्पल, क्योंकि आज इनको जाना है सुबह जल्दी ऑफिस। तो ये रहता है कि सुबह खाली पेट जाने से बेटर है कि कुछ ना कुछ खिला करके हम भेज दें। तो यहाँ पर तो मैं इनको जो है एप्पल पकड़ा दूँगी और ये बिल्कुल रेडी हो गए हैं ऑफिस जाने के लिए। और यहाँ पर इनका जो टिफ़िन है वो भी मैंने बिल्कुल बना करके तैयार कर दिया है। आज मैंने टिफ़िन में बनाई है आलू प्याज की सब्ज़ी और देखिए कितना सारा आटा फैला हुआ है, क्योंकि जब भी खाना बनाती हूँ ना मैं रोटी सेकती हूँ ख़ास तौर से, तो कुछ इस तरह से ही जो है आटा फैल जाता है चारों तरफ। तो इनका लंच भी तैयार कर दिया है, बस इनको जो है मैं दे दूँगी अभी। तो ये चले गए थे ऑफिस और उसके बाद मैं वापस से आई हूँ छत पर, क्योंकि सुबह बस एक बार ही देख करके आई थी, मतलब मौसम अच्छा लग रहा था ना, ठंडा ठंडा, तो होकर के आई थी। फिर मुझे जो है काम करना था बहुत सारा, इसलिए मैं ज़्यादा देर रुकी नहीं, फिर मैं बाद में वापस से आई हूँ, क्योंकि ना आज संडे है, छुट्टी है बच्चों की भी। तो ये संडे के दिन का व्लॉग है, तो संडे के दिन थोड़ा सा ऐसा, ऐसा लगता है कि ज़्यादा टेंशन नहीं रहती है काम की। तो मैं थोड़ी सी देर जो है सुबह के मौसम का थोड़ा सा आनंद लूँगी और यहाँ पर ना थोड़ी सी एक्सरसाइज वगैरह जो है कर लूँगी, क्योंकि एक्सरसाइज वगैरह करने का ना बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलता है। ऐसा लगता है कि यार मतलब ऐसा लगता है टाइम मिल जाए तो अच्छा रहे। तो पर हम हाउस वाइफ को ना एक्सरसाइज भी अच्छी नहीं लगती, हमको लगता है कि लो अगर आए हैं तो कुछ काम ही कर लेते हैं। तो इसलिए ना मुझे लगा कि अब मैं अगर छत पे हूँ तो छत की थोड़ी सी झाड़ू भी लगा लेती हूँ, क्योंकि काफ़ी दिन हो गए हैं झाड़ू लगाए हुए, काफ़ी सारा कचरा जो है छत पर हो गया है इकट्ठा। तो मैं यहाँ पर थोड़ी ना छत की झाड़ू भी लगा दूँगी। और खैर सफाई के दिन नज़दीक हैं, अब हमें हाँ, अपनी कमर तो कसनी ही है, एक के बाद एक जो है बहुत सारे काम, मतलब सफाइयों के काम अब करने ही होंगे। और देखिए आप कितनी सारी ये मिट्टी निकली है छत पे। छत पे क्या हुआ इस बार बारिश के चक्कर में ना कुछ ख़राब भी हो गई थी छत, तो उसमें ना बहुत ज़्यादा मिट्टी हो गई थी। और नीचे आई हूँ, नीचे आने के बाद में मैं लगाऊंगी झाड़ू नीचे वाले रूम का।
और भृगु उठ गया है, देखो कैसे सोफे पे आके सो गया है ये। तो इस वाले रूम का जो है मैं झाड़ू लगाऊंगी, बाहर वाले रूम का, क्योंकि अंदर अभी मिष्टी सो रही है, इसलिए अंदर वाले रूम का अभी झाड़ू मैंने नहीं लगाया है। और सुबह उठने के हैं बहुत सारे फ़ायदे। वाकई में अगर हम सुबह जल्दी हो जा उठ जाते हैं ना, तो आप अपने काम को कितने अच्छे से मैनेज कर सकते हैं, आपको आपके लिए भी बहुत सारा टाइम मिलेगा अगर आप जल्दी उठ जाएंगे तो। और यहाँ पर रात में मैंने गलाई थी मेहंदी, तो इसे ही मैं जो है लगाऊंगी।
वो देखिए हमारी मिष्टी जो है सो रही है और हमारा प्रभु अभी बाहर से आया है, वो उठ गया था। और अभी जरूरी काम है तो मेहंदी लगानी है और जल्दी से फटाफट पहले मेहंदी लगा लेती हूँ और उसके बाद जो है बाकी के सारे काम करूंगी। पहले बालों को थोड़ा सुलझा लेती हूँ। क्या हुआ लड्डू, घूम के आया है क्या? हाय कर दे सबको, हाय।
तो यहाँ पर अपने बालों को मैंने सुलझा लिया था, उसके बाद बैठ गई हूँ मेहंदी लगाने के लिए। और जब हमें खुद से जब मेहंदी लगाते हैं ना, तो भाई इस तरह से कांच के अगर आगे बैठ के देख देख कर ही जो है मेहंदी लगानी पड़ती है, क्योंकि एक जना अगर कोई एक्स्ट्रा होता है ना घर में, अगर उसके हाथों से हम मेहंदी लगवाएं तो उसकी बात ही कुछ और हो जाती है। पर अभी क्या करें, मेरे पास कोई ऑप्शन है नहीं और मुझे ना बहुत ज़्यादा नीड लग रही थी मेहंदी लगाने की, इसलिए जो है मैंने फाइनली रात में मेहंदी भिगोई दी। और जिस तरह से मैं हर बार भिगोती हूँ उसी तरह से भिगोई थी मेहंदी। और भृगु हमारा भाग भाग के आगे जा रहा है, मतलब वो भाग भाग के जा रहा था आगे पीछे से, मैं उससे मना कर रही थी।
तो ये देखिए मेरी मेहंदी लग गई है। तो फिलहाल जो जरूरी काम था वो कर लिया है। अभी चलती हूँ किचन में और जाकर के ना बर्तन है किचन का जो भी सुबह का फैलारा हुआ रहता है वो फैला हुआ है। झाड़ू अभी अंदर वाले रूम की भी लगानी है, तो काम बहुत सारे हैं।
तो यहाँ पर जो ये कढ़ाई है इसको मैं फ़िलहाल रख देती हूँ अपने सिंक में। और सिंक में ना मेरे बर्तन भी मेरा जो है इंतज़ार कर रहे हैं भाई, क्योंकि के सुबह के टाइम में भी ना ढेरों सारे बर्तन हो जाते हैं। अभी तो फिर भी कम दिख रहे हैं आपको, पर धीरे धीरे ये भी बहुत सारे बढ़ जाएंगे। और यहाँ पर दूध करूँगी बच्चों के लिए गर्म, उससे पहले थोड़ी सी जो इसमें मलाई आई है वो निकाल लेती हूँ। आजकल आजकल मेरे दूध में बिल्कुल भी अच्छी मलाई नहीं आ रही है, बिल्कुल हल्की फुल्की सी ही मलाई आती है, पता नहीं क्या हो रहा है। और यहाँ पर दोनों बच्चों का जो है दूध बना दिया है, इसमें डाल दिया है अच्छे से बॉर्नवीटा। और दोनों बच्चों को जो है मैं अभी बॉर्नवीटा वाला दूध जो है दे दूँगी पीने के लिए। तो बच्चों को बॉर्नवीटा डालकर ही पसंद आता है इसलिए। और बाद में ना फिर यहाँ पर मैं किचन को अच्छे से कर दूँगी साफ़, क्योंकि के साफ़ करना ज़रूरी है भाई किचन एक बार, क्योंकि टिफ़िन बनाया था सुबह। और अभी जितने भी सारे बर्तन हैं उन सभी को मैं यहाँ पर अच्छे से क्लीन कर दूँगी। और बर्तनों के साथ साथ आज ना मैं सामने जो ये मेरे ये टाइल्स लगी हुई है ना किचन में, इसको भी थोड़ी सी साफ़ करूँगी, नलों को भी थोड़ा सा साफ़ करूँगी, क्योंकि के इनमें ना धब्बे वगैरह हो ही जाते हैं, तो थोड़ा सा इसमें दिख रहे थे मेरे को धब्बे वगैरह, तो मैं इनको जो है अच्छे से पानी डाल डाल करके अच्छे से साफ़ कर दूँगी। और इसके बाद में जितने भी सारे बर्तन हैं इनको भी मैं धो लूँगी। तो यहाँ पर बर्तन धोने के बाद में जितने भी सारी रोटियाँ हैं इनको मैं सेक करके रख दूँगी। मतलब ये आटा क्या है सुबह ही लगाया था मैंने जब मैंने इनका टिफ़िन बनाया था, तो कुछ जो है आटा रखा हुआ है और अभी ज़्यादा आटा इसलिए नहीं गूंदा है क्योंकि बच्चों के बच्चों ने कर दी है डिमांड कि उनको खाना है दाल चावल। तो जब भी अगर मुझे दाल चावल बनाने होते ना तो मोस्टली मैं रोटी नहीं बनाती हूँ, पर अभी आटा लगा हुआ रखा था तो मैंने इसकी रोटी सेक ली। अब मैंने ली है तुअर की दाल, इसको मैं अच्छे से वॉश कर लूँगी और इसके बाद में इसमें डाल दूँगी हल्दी और नमक, और इसमें थोड़ी सी हींग डालूँगी और मैं इसमें डालूँगी एक टमाटर। अच्छा, वैसे मोस्टली ना बहुत सारे लोग टमाटर नहीं डालते हैं, वो बाद में तड़के में ही डालते हैं टमाटर। और बहुत से लोग ना अरहर की दाल में जैसे कि नींबू का भी यूज़ करते हैं। तो मैं तो इस तरह से बनाती हूँ टमाटर इस तरह से अगर कुकर में ही हम डाल देना तो वो अच्छी तरह से बॉईल हो जाते हैं। तो बस आपको घी में जो तड़का लगाते हैं ना मिर्ची डाल करके, बस वही लगाना रहता है, Extra कुछ भी काम करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ती, तो ये बहुत ईजी रहता है।
शॉर्ट्स पहनी है हमारी मिष्टी, पूरी हीरोइन है। और बाल धो लिए हैं क्योंकि आज है छुट्टी, तो मिष्टी ने अपना सिर भी धो लिया है, ठीक है।
आज संडे।
और दोनों बच्चे जो है नहा चुके हैं, भृगु अंदर टीवी देख रहा है।
हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। ये देखो आज मेरे स्कूल की छुट्टी और मैं हो चुकी हूँ रेडी रेडी रेडी।
तो यहाँ पर भृगु देखिए बिल्कुल रेडी हो गया है, मिष्टी भी हमारी रेडी है। अब दोनों बच्चे जो हैं खाने का ही वेट कर रहे हैं, तो इनको तैयार करने के बाद मैं चली जाऊंगी नहाने के लिए, क्योंकि के जब मैं नहा करके आऊँगी तभी तो भाई इनके लिए दाल चावल बनाऊंगी। और नहा करके आ गई हूँ और इतने में ही बज गए हैं 10। तो देखिए कितनी जल्दी काम हो गया।
सो गाइज आ गई हूँ नहा करके और बालों में कलर आ ही गया होगा ऑब्वियसली। यहाँ ना मेरे सबसे ज्यादा ना यहाँ साइड में इस जगह और इस जगह वाइट बाल जो है दिखने लग जाते हैं, क्योंकि एक, एक महीना हो गया है मुझे मेहंदी लगाए, एक महीना में, एक महीने में ही लगाती हूँ, मतलब मोस्टली ज्यादातर मैं मेहंदी। तो अच्छे से कलर आ गया और टाइम हो गया 10। मैंने आपको बताया कि सुबह उठने के कितने अच्छे फायदे कि भाई अगर हम जल्दी अगर उठ जाएं तो उस दिन हमारे काम जो है सारे झटपट हो जाते हैं। तो सारे काम जो है फ्री हो गए, बस अभी खाना बनाना है। जो दाल तो मैंने चढ़ाई थी आपके सामने ही, अब बस उसमें तड़का लगाना है और चावल बनाने हैं, तो खाना भी जो है रेडी हो जाएगा।
मम्मी
तो दाल चावल मेरे बिल्कुल बन गए हैं, अब बस प्लेट लगा लेती हूँ। सुबह की प्याज की सब्जी भी है, पर अभी थाली में नहीं रखूँगी क्योंकि मैं लगाऊँगी भगवान जी के भोग, इसलिए। तो यहाँ पर देखिए दाल चावल और नींबू भी रख लिया है मैंने साथ में। तो आइए आप लोग भी मेरे साथ कर लीजिए सुबह का लंच। तो चलिए इसी के साथ अपने इस वाले वीडियो का फ़िलहाल मैं यहीं पर एंड कर देती हूँ। आप लोगों को मेरा आज का वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कर देना, शेयर कर देना। जो भी चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और आप लोगों के कमेंट्स कम आते हैं भैया, आप जितना हो सके उतना सपोर्ट करिए, कमेंट्स करिए। अब मिलूंगी अपने नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye, take care, bye.